blogging के बारे में जानने के लिए ये ज़रूरी है कि किसी blogging एक्सपर्ट से मिला जाए और इसलिए हमने आज स्टूडियो में अली रज़ा को इंट्रोड्यूस किया है और इनवाइट किया है। अली रज़ा के बारे में हो सकता है आप में से कुछ लोग जानते हो, ये ब्लॉगर भी हैं और digital marketing के एक्सपर्ट हैं, कुछ सालों से इस काम से मुंसलिक हैं और ये डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में जाके सेशंस कंडक्ट करते हैं ताकि स्टूडेंट्स को भी इस काम के बारे में बता सकें। सो, अली, आप बहुत सारी चीज़ें करते हैं, तो इससे आपकी ब्लॉग एज अ ब्लॉगर आपको क्या हेल्प मिलती है कि आप रेस्टोरेंट भी है, बहुत सारी चीज़ें हैं different, does that help you as a blogger?
हम्म hmm Everything helps. अच्छा, कुछ लर्निंग एक्सपीरियंसेस बिजनेस के वहाँ से भी मिलते हैं, कैफ़े में भी मिलता है, कुछ मेरी कंपनी में मिलता है। वो सब जो है ना, उस सबको जब मैं मिक्स करता हूँ ना, तो उसका जो मैं सीखता हूँ ना, वो मैं अपने ब्लॉग पर पब्लिश कर देता हूँ।
Hmm hmm hmm
So this how helps me blogging. और साथ जो मेरे अंदर जो मैंने अब सीखा है इतने टाइम से, उसको एक्सप्रेस करने का मेरा दिल करता है, एक ऑडियंस के साथ इंगेज रहने का दिल करता है, तो मैं इसलिए अपना ब्लॉग को यूज़ करता हूँ इसलिए।
hmm इंटरेस्टिंग. तो अली, आप बेसिकली आप यूर अ marketing पर्सन, तो blogging का इंटरेस्ट कैसे हुआ, ये कैसे स्टार्ट हुआ, what's the story behind that, वो बताइएगा।
अच्छा, बेसिकली हुआ ये कि मेरी एक ऑडियंस थी जो मुझे को एज अ गूगल पार्टनर मुझे डिफरेंट यूनिवर्सिटी सेशंस के लिए बुलाती थी, तो उन सेशंस को कंडक्ट करने के लिए एक बन गई ऑडियंस बन गई, तो मैं उनके साथ ना इंगेज रहना चाहता था।
हम्म
मैं चाहता था कि उनके साथ मेरे एक लिंक बने।
हम्म
वो मुझे खाली पिक्चर्स के साथ मैं बिलीव करता हूँ कि सफिशेंट नहीं था कि जो मेरी फ़ैन पेज पे आती हैं, तो फिर इसलिए मैंने सोचा कि लेट्स स्टार्ट अ ब्लॉग जहाँ पे मैं अपनी एक्सपीरियंसेस शेयर करूँ, केस स्टडीज़ अपनी दूँ और ऐसी जो न्यूबीज़ digital marketing में आना चाहते हैं, blogging में आना चाहते हैं, उनकी हेल्प कर सकूँ।
हम्म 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 तो आप जो दूसरे लोग अब नए ब्लॉग स्टार्ट करना चाह रहे हैं उनको आप क्या एडवाइस करेंगे? अब जो आज हमारे जो कोर्स को देखने वाले लोग हैं वो जो ये सोच रही हो कि अच्छा हम भी कोई ब्लॉग खोलें और हम भी अपना कुछ स्टार्ट करें, what would you advise them?
अगर कोई आज ब्लॉग स्टार्ट करना चाहे ना, तो मैं उसको एक चीज़ कहूँगा, एक चीज़ जिसमें देखिए चीज़ों में से चीज़ें होती है, बट एक चीज़ that is much more important, that is consistency. आप अगर कंसिस्टेंट नहीं है ना तो आप कुछ नहीं कर सकते। अगर आपने अपना ब्लॉग स्टार्ट करना है तो you need to be very very consistent. आज देखें, एक मोटिवेशन होती है जो आपको मेरे से बात करके या हमें देख के कोई यहाँ पे भी सीख के चला ले, अपना ब्लॉग स्टार्ट कर ले, मगर ब्लॉग स्टार्ट करना बड़ी चीज़ नहीं है, उसमें कंसिस्टेंट रहना, आर्टिकल के बाद आर्टिकल देना, अपनी मिस्टेक्स सीखना और इम्प्रूव करना, that is much much more important.
Hmm hmm hmm
तो मैं जिस चीज़ कहूँगा that is consistency.
तो नॉर्मली ये इज़ इट रेयर? आमतौर पे कंसिस्टेंसी या मुस्तकिल मिजाजी नहीं होती?
नहीं होती। उसकी वजह क्या है कि blogging ना इट टेक्स टाइम. आप ये नहीं है कि आज आपने चीज़ की तो कल आप हीरो बन गए हो, आपकी ब्लॉग पे इतनी ट्रैफिक आ गई है, लोग आ गए हैं, तो उस वजह से क्या होता है कि लोग बड़ी जल्दी हिम्मत हार जाते हैं।
<laughs> हाँ।
एक आर्टिकल, दो आर्टिकल, उसके बाद जब लोग नेगेटिव क्रिटिसिज्म करते हैं, कहते हैं नहीं सर ये मेरे बस की बात नहीं, फिर लोग वहीं भी हिम्मत हार कहते हैं नहीं मैं I am going to quit up.
हम्म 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 हम्म
तो उस वजह से आई बिलीव कि कंसिस्टेंसी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट.
उसको क्रिटिसिज्म को कैसे लें?
उसको
क्रिटिसिज्म को मैं बिलीव करता हूँ कि जो पॉजिटिव क्रिटिसिज्म हो उसको तो आप सुने, अंडरस्टैंड करें, बट हमारे यहाँ कुछ ऐसा कल्चर है कि जहाँ पे हम लेग पुलिंग भी थोड़ी सी करती हैं, हम किसी को कामयाब होते हुए नहीं देख सकते, तो I believe कि उसको एक कान से सुनने से पहले दूसरे से निकाल दें।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। तो डिफ्रेंशिएट करें दोनों तरह के क्रिटिसिज्म में।
डिफ्रेंशिएट करें कि जो आपका क्रिटिसिज्म पॉजिटिव है ना, वो आपको सजेस्ट करेगा कि आप ऐसे नहीं ऐसे करें, और नेगेटिव क्या है कि ये आपके बस की बात नहीं, ये आप नहीं कर सकते, क्या आर्टिकल आपने लिखा है, ये क्या ये क्या कर रहे हैं आप, तो मुझे तो पढ़ के बड़ा हंसी आई, मुझे तो पढ़ के बड़ा कि यार ये क्या लिख दिया आपने।
हम्म। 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 हम्म।
So I was so surprise, मतलब लोग ऐसे भी करेगा, I was so surprise कि इतने बड़े बंदे ने यही चीज़ लिखी है।
सही। ठीक है। हाँ।
तो ये आप खुद ही डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कुछ चीज़ों।
सही। तो आपका ब्लॉग अपना, आपको भी क्रिटिसिज्म मिली होगी, आपका ब्लॉग कैसे ग्रो किया है ओवर द इयर्स और क्या उसमें प्रोसेस रहा है?
अच्छा, जब मैंने blogging स्टार्ट की ना तो because basically I am a marketer, और मार्केटर के लिए आर्टिकल लिखना is not an easy thing, because हम हमसे बात करवा लो, हमसे सुन लो, सुनवा लो, मगर जब आती है ना लिखने की बात तो हमारी जान जाती है।
हम्म। <laughs> हाँ हाँ।
अब जब आर्टिकल मैंने पहला आर्टिकल लिखा ना, तो मैंने जब खुद अपना पहला आर्टिकल पहली दफ़ा पढ़ा ना, तो मैं देखे मुझे खुद हंसी आ गई कि यार ये मैंने क्या लिखा है, और अगर कोई इसको देखे देख ले और मुझे बाद में जाने के यार अली ने ये क्या बात लिखी है, तो बट मैंने उस चीज़ को सुना नहीं, मैंने फिर भी मैंने लिखता गया, मैंने हर चीज़ को पॉजिटिवली लिया।
हम्म। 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 हम्म।
मैंने कहा यार ये मैंने करना है तो मैंने करके रहना है। कहते हैं I was stubborn, stubborn कि जी मैंने पॉजिटिवली मैंने ये करके रहना है। फिर क्या हुआ कि जब मैं स्टबन हुआ तो जब मेरा पहला आर्टिकल आया तो जब मैंने दूसरा लिखा तो मैंने देखा मेरा दूसरा पहले से बेहतर है।
हम्म।
ये चीज़ थी नेचुरली।
हम्म। हम्म।
जब मेरा दूसरा बेहतर हुआ, तीसरा थोड़ा सा और बेहतर हुआ, फिर साथ साथ मैंने अपने कंपेटिटर्स को देखना शुरू किया कि वो कैसे लिखते हैं, कि उनका कैसे आर्टिकल में इंटरेस्ट वो अपने यूज़र्स के लिए डेवलप करते हैं, क्या चीज़ लैक कर रही है मेरा आर्टिकल में।
हम्म। हम्म। ये इम्पोर्टेंट है। हम्म। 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 हम्म।
फिर वहाँ से मैंने सीखी और वहाँ से ऐड की, और that's how I improved over the time.
हम्म। हम्म। सही। तो आपने जब स्टार्ट किया था उसके मुकाबले में अब कोई मार्केट में चेंज आया है या अभी भी है गुंजाइश ब्लॉगर्स के लिए, या is it a saturated market? मतलब क्या कितनी होप के साथ आए बंदा और कितनी अरसे तक उसको कंसिस्टेंटली फेलियर फेस करना पड़ेगा फिर वो उसको कामयाबी मिलेगी? मतलब कितनी प्लेइंग फील्ड कितनी बड़ी है या नहीं है?
देखिए, ये आपने एक बहुत एक बिग क्वेश्चन है करना। देखिए, फील्ड तो हर वक्त ऑलवेज ओपन है, आज भी ओपन है, दस साल बाद भी ओपन रहेगी, बीस साल बाद भी ओपन रहेगी।
हम्म। ओके। ओके। हाँ।
अब बात है कि आपने अपनी एंट्री कैसे करनी है। देखिए, जब मैंने इस फील्ड में एंट्री की तो मुझे बहुत ज़्यादा लोगों ने कहा digital marketing is very tough, very difficult, ये वो।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब मैंने उसके बाद भी किया, थोड़ा सा ट्रेंड चेंज ज़रूर हुआ है, क्योंकि हमारे यहाँ I believe in Pakistan specially लोग आर्टिकल्स रीडिंग के इतने ट्रेंडी नहीं है, इतना शौक नहीं रखते पढ़ना।
अच्छा।
बाहर इसका है पैशन है, शौक है, शौक है पढ़ने का, Pakistan में नहीं है।
हाँ।
तो मैं सजेस्ट करूँगा कि एक ब्लॉगर साथ वीलॉगर भी हो, वो साथ वीडियोस भी बनाए, अपना साथ एक्सप्लेन भी करे, ताकि जो लोग पढ़ना नहीं चाहते वो देख लें आपको।
हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म।
तो ये एक चेंज ज़रूर आया है। सेकंड चेंज क्या आया है कि पहले आर्टिकल्स होते थे थोड़े से बोरिंग होते थे, सिक्स हंड्रेड वर्ड्स के, एट हंड्रेड वर्ड्स के। अब now over the time अब चीज़ बन गई कि आप जिस फील्ड में भी लिखें ना तो आपका आर्टिकल होना चाहिए बेस्ट रिसर्च वाला, वेल रिसर्च होना चाहिए। तो मेरा ख्याल है उसको गूगल भी ज़्यादा पसंद करता है और रैंकिंग में भी, सर्च इन रैंकिंग में भी जल्दी इंप्रूव हो जाता है और साथ यूज़र्स भी उसको लाइक करते हैं।
हम्म। अच्छा।
आप साथ उसमें थोड़ा सा आर्टिकल को पॉलिश करने के लिए इमेजेस डालें, बुलेट पॉइंट्स डालें, वीडियोस डालें, ताकि यूज़र का इंटरेस्ट भी ना उठे।
हम्म। हम्म। हम्म।
अच्छा, अब ये चीज़ें पहले नहीं थी, पहले किसी पहले किसी टाइम एक स्टैंडर्ड सेट होता था 500 वर्ड्स, 1000 वर्ड्स का आर्टिकल।
हम्म। हम्म।
अब थिंग्स चेंज हो गई हैं, अब आर्टिकल्स बड़े पसंद आ गए हैं, जो लोगों को कहते हैं कि यार आप जो आर्टिकल हो वो बेस्ट होना चाहिए, वेल रिसर्च होना चाहिए।
हम्म। हम्म। अच्छा, ये जो digital marketing के सारे courses हैं, इसका एक पर्पज़ ये है कि people should be able to earn money, कोई वो पैसे कमा सकें, क्योंकि जॉब्स इतनी नहीं है तो freelancing करके घर बैठे जो पढ़े लिखे लोग हैं वो कुछ कर सकें।
हम्म।
तो इसमें मोनेटाइज करने की क्या ऑप्शंस हैं, क्या प्रॉस्पेक्ट्स हैं, आपने कैसे किया?
जब भी कोई भी नया ब्लॉगर स्टार्ट करता है ना, वो कहता है कि मुझे मोनेटाइजेशन प्लान्स बताएं। उनका फोकस ज़्यादा मोनेटाइजेशन के ऊपर होता है, earning वो रनिंग पे नहीं होता, जिसकी वजह से ये इंटरेस्ट लूज कर जाते हैं और उनका ब्लॉग इवेंचुअली फेल हो जाता है, मायूस हो जाते हैं।
हम्म। मायूस हो जाते हैं।
मैं उनको कहता हूँ कि आपका फोकस होना चाहिए फॉरगेट इनकम, फोकस सब्सक्राइबर्स।
हम्म।
जब आप सब्सक्राइबर्स बनाएंगे, आपके पास सब्सक्राइबर्स है ना, एडवर्टाइजर्स आपके पीछे भागेंगे, कंपनीज आपके पीछे आएंगी।
अच्छा। अच्छा।
बट आप जब जब आपको बिलीव होना शुरू हो जाए कि आप एक अच्छे राइटर बन गए हैं, एक अच्छे ब्लॉगर बन गए हैं और जब आपने एक अच्छी ऑडियंस बना ली है, तो फिर आपको मोनेटाइजेशन के डिफरेंट ऑप्शंस हैं।
हम्म। हम्म।
कुछ मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ।
जी, वो बताइए।
अच्छा, number one is Google AdSense. Google AdSense आपको पे करता है जब भी आप अपने ब्लॉग पे ऐड लगाते हैं, जब भी कोई विजिटर आता है और आपकी ऐड पे क्लिक करता है, उसके जरिए आप अर्न कर सकते हैं। एक ये मेथड है।
हम्म।
Second method is famous is affiliate programs.
अच्छा।
आप डिफरेंट कंपनीज के प्रोडक्ट्स को, अब जैसे मेरी फील्ड है ना digital marketing का, मैं ब्लॉगर हूँ, तो मैंने seo रश एक बड़ा पॉपुलर टूल है जो digital मार्केटर्स यूज़ करते हैं, मैंने उसका रिव्यू डाला हुआ है अपनी वेबसाइट पे, मैंने उसका tutorial भी डाला हुआ है।
हम्म। हम्म।
लोग क्या करते हैं, मुझे देख के, वो मेरा tutorial देख के मेरे लिंक से जब वो बाय करते हैं तो मुझे कमीशन मिलता है।
ठीक है।
इसके अलावा और भी ऑप्शन हैं। जैसे मेरे पास अक्सर कंपनीज आती है पेड पोस्ट के लिए आती हैं कि आप हमारे ब्लॉग पे अब हमारी कंपनी को प्रमोट करें, हम आपको इसके पैसे देंगे।
हम्म। हम्म।
फिर ईमेल marketing है, ईमेल marketing पे लोग कहते हैं कि आप हमारी प्रोडक्ट को प्रमोट करें, हमारी सर्विसेज को प्रमोट करें।
हम्म।
फिर इसके अलावा डिफरेंट कंपनी के साथ कोलैबोरेशन हो जाती हैं। मैं बात का कॉन्टेस्ट करवा देता हूँ तो डिफरेंट कंपनी गिव अवेज हो जाती हैं, तो उसके ज़रिए भी अर्निंग्स हो जाती हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो एक और एक और इसके अलावा भी मेथड है, since I am a digital marketer training trainer, तो मेरा एक फॉलोइंग भी है, तो मैं बाज़ का ट्रेनिंग सेशंस भी रखता हूँ, तो उसके भी मैं कहाँ से इंगेज करता हूँ, अपने ब्लॉग से।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
बाज़ को अपने पेड मेरा वेबिनार्स करता हूँ, पेड वर्कशॉप्स होती है वन डेज की, वो भी online होती है, इंटरनेट पे होती हैं, तो वो भी मैं बाज़ का पेड कंडक्ट कर लेता हूँ।
अच्छा। और एनीथिंग एल्स इसके बारे में?
अच्छा, ये मोनेटाइजेशन में और भी ऑप्शंस हो जाती हैं। जब आप इसमें रनिंग में जाते हैं ना, जब आपकी एक फॉलोइंग साइजेबल बन जाए ना, कंपनी आपके साथ खुद करती है कोलैबोरेट करें, हमारे साथ काम करें, क्योंकि आपके पास अगर ऑडियंस है, हर बंदा आपके पीछे भागेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं क्यों मोनेटाइजेशन में ऑडियंस की बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि कमाना is not a मुश्किल चीज़ नहीं है, आपके पास ऑडियंस होनी चाहिए।
हम्म।
अब जब एफिलिएट प्रोग्राम जैसे है ना, एक एफिलिएट प्रोग्राम होता है रिकरिंग, जैसे एक कंपनी ब्लू होस्ट, आपने लेट से मैंने जब अपना tutorial दिया ब्लू होस्ट का कि आप अपनी वेबसाइट बनाएं इन थर्टी मिनट्स, मैंने वहाँ से उसका लिंक से कमा लिया।
हम्म। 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 अच्छा, सही।
मगर कुछ होती हैं प्रोडक्ट, जैसे मैंने ऐसी हम रश बताया, कुछ क्लिक बैंक की प्रोडक्ट्स हैं जो आपको मंथली रिकरिंग देती हैं, यानी कि एक दफ़ा यूज़र ने बाय कर लिया तो हर महीने जैसे हम केबल का रेंट पे करते हैं, इसी तरह वो हर महीने जब प्रोडक्ट का सर्विस रेंट पे करते हैं तो आपको हर महीने again and again and again commission बनता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर आपके पास ये भी ऑप्शन है कि आप डिफरेंट एडवर्टाइजर, डिफरेंट ब्लॉगर से साथ कॉन्टैक्ट करें, उनको कहें कि आप मेरी वेबसाइट पर एडवर्टाइज़ करें, प्रमोट करें, मैं आपके साथ कम चार्जेस में बात करूँगा।
अच्छा। हम्म।
ये भी निगोशिएट कर सकते हैं आप।
नेगोशिएट कर सकते हैं। अच्छा, इसको पीछे अगर लेके जाएं, आपने कहा सब्सक्राइबर्स होंगे तो फिर ये सारी चीज़ें आसानी दरवाजे खुल जाते हैं सारे।
हम्म।
सब्सक्राइबर्स कैसे बढ़ा सकते हैं?
देखें, एक मेन तरीका है कि हम हमको नंबर वन तो हमारा आर्टिकल्स, हम रेगुलरली आर्टिकल लिखते हैं, रेगुलरली अपने साथ एक मेंटेन है।
हाँ।
फिर उसके बाद सेकंड चीज़ है, आई बिलीव कि हमारे जो विजिटर्स होते हैं वो लेजिएस्ट पर्सन होते हैं in in the world, because as a marketer I believe कि उनसे हमने अर्ज करवाना होता है, अर्ज लेना है हमने कि यार आप कुछ करो, तो हम उनको कैसे अर्ज करते हैं?
हम्म। हम्म। हाँ।
अर्ज करते हैं subscribe to my email list, subscribe to my email list so that जब भी मेरा नया आर्टिकल आए फौरन से पहले आपके इनबॉक्स में मिले।
हम्म। हम्म।
उससे क्या होता है, उससे क्या होता है, विजिटर्स आपके साथ इंगेज भी रहते हैं और आपका एक ब्रांड उनके ज़हन में टी यू एम के तौर पर सेव है।
हाँ।
T U M mean top of the mind.
Okay.
अब मैं चाहता हूँ कि मेरा जो ब्लॉग है वो as a digital marketing blogger लोगों के ज़हन में सेव हो जाए कि I am Ali Raza digital marketing blogger, तो I am trying at T U M.
हम्म। हम्म।
तो जब ये टी यू एम आप में बन जाता है फिर लोग खुद भी आते हैं दो दिनों बाद आपका वेबसाइट खोलने के लिए कि यार इसने क्या नया आर्टिकल लिखा है, कुछ नई अपडेट दी होगी, मैंने वो पढ़नी है।
हम्म। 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 अच्छा, उसको आप वो जो है अपनी पोस्ट को बूस्ट भी कर सकते हैं, उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, वो उस is it what's the smart way to do it?
हाँ
उसकी क्या अ, अच्छा तरीका क्या है कि आपको अपनी इन्वेस्टमेंट के रिटर्न्स बेहतर मिलें या?
अच्छा, मैं बिलीव करता हूँ कि अगर आपने अपनी ट्रैफिक बढ़ानी है, अपनी बूस्ट करनी है, तो boosting is a paid way. Boosting में हम पैसे लगाने पड़ते हैं और बाज़ औक़ात एज ए न्यू भी ब्लॉगर्स हमारे पास पैसे थोड़े से कम होते हैं कि हम थोड़ा सा मुश्किल होता है, थोड़े से हेसिटेंट होते हैं, कंसर्न होते हैं कि हम कैसे करें।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
मैं उनको कुछ और टिप्स देना चाहता हूँ जिसके ज़रिए वो अपनी ट्रैफिक बढ़ाएँ।
जी जी प्लीज़।
नंबर वन, जैसे लेट से अभी आ, मैंने अपनी वेबसाइट पे कुछ रिसेंटली इंटरव्यू शुरू किए और मैंने पिछले दिनों अभी हिशाम सरवर साहब का इंटरव्यू किया था। तो हुआ क्या कि जब मैंने हिशाम भाई का इंटरव्यू किया तो जब मैंने शेयर किया तो खाली मैंने ही शेयर नहीं किया, हिशाम भाई ने भी शेयर किया। अब मुझे पता है कि मेरी फॉलोइंग है अराउंड दो हज़ार लोग, हिशाम भाई की कितनी दस हज़ार है। तो क्या हुआ कि जब हिशाम भाई ने अपने प्रोफाइल में मेरा शेयर किया तो क्या हुआ कि उन लोगों ने आगे से देखा और आगे से और शेयर हुआ, तो उससे क्या हुआ इवेंचुअली सब कहाँ लैंड हुए, मेरे ब्लॉग पे लैंड हुए, मेरी वेबसाइट पे। तो क्या हुआ, ट्रैफिक बढ़ी। तो वन गुड वे इज़ आप अपनी industry में पकड़ें जो टॉप लोग हैं, उनके इंटरव्यूज़ करें। आप ना खाली आप उसे सीखेंगे बल्कि आपकी ऑडियंस भी उसे सीखेगी और साथ साथ आपकी ट्रैफिक भी बढ़ेगी, आपके सब्सक्राइबर्स भी बढ़ेंगे, गोल्स भी बढ़ेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसके अलावा एक और चीज़ होती है राउंड अप्स। मैं राउंड अप्स को बहुत ज़्यादा हाईलाइट करता हूँ क्योंकि ये वो प्रैक्टिस है जो लोकली मैंने देखी ही नहीं है कि कोई इतना यहाँ पे करता हो।
हम्म। अच्छा।
राउंड अप्स में बेसिकली होता है कि आप टॉपिक उठाते हैं, जैसे लेट से हम कहते हैं टॉपिक उठाते हैं S C O in two thousand nineteen, तो हम क्या करेंगे कि आप पंद्रह एक्सपर्ट्स पकड़ लूँ मैं और उनको मैं कहूँ कि what's your opinion on this, और मैं एक राउंड अप पोस्ट बना दूँ जिसमें मैं हर एक थ्री थ्री हंड्रेड वर्ड्स का एक इन्फॉर्मेशन लूँ और वहाँ पे लगा दूँ।
हाँ।
उससे होगा क्या कि अब ट्वेंटी लोग मेरा जो है ना, जिन्होंने मेरा लिखा है ना, वो सब ट्वेंटी के ट्वेंटी मेरा शेयर भी करेंगे।
अच्छा। अच्छा।
उससे क्या होगा, एक विजिटर आएगा ना खाली उसको बीस लोगों का ओपिनियन मिलेगा, बल्कि साथ क्या होगा कि एक मेरा फॉलोअर भी बन जाएगा जब देखे कि मेरी इतनी अच्छी कंटेंट है, साथ साथ जो बीस लोगों ने शेयर भी करेंगे तो उससे भी मेरे पास एक डबल ट्रैफिक आएगी।
हम्म। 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 ये फॉर्मेट टिपिकली कौन से टॉपिक्स के लिए ज़्यादा यूज़फुल है?
राउंड अप्स में आप प्रोसेस को कॉम्प्लिकेटेड ना करें, आसान करें, किसी भी चीज़ के लिए हो सकता है, आप किसी भी चीज़ पे कर सकते हैं।
हम्म।
बट मैं समझता हूँ कि अगर कोई ट्रेंडी चीज़ आ जाए, कोई अपकमिंग टॉपिक आना हो, जैसे S E O two thousand nineteen, digital marketing two thousand nineteen, इस तरह का टॉपिक पकड़ लेंगे तो वो आसान हो जाता है करना।
हम्म। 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 हम्म।
ट्रेंडी मतलब लोग उसके बारे में पढ़ना भी चाहते हैं, सुनना भी चाहते हैं, बट आप किसी भी टॉपिक के बारे में कर सकते हैं
हम्म। हम्म। मतलब जो उस टाइम के हिसाब से करंट सा एक टॉपिक हो।
जो टाइम के हिसाब से हो, कुछ भी। आप इवन पकड़ लीजिए, जैसे ईमेल marketing है, फ्यूचर ऑफ ईमेल marketing, आप इसके ऊपर बना दें, how email marketing has helped you in increasing your business, how freelancing has helped you in improving your business, इसके ज़रिए आप कर सकते हैं।
हाँ। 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 hmm. तो उसमें सबकी फिर वो कलेक्टिव विजडम है।
कलेक्टिवली आप सबका ले लें। अब जैसे अब freelancing है, या लेट से मैं digiskills के ऊपर मैं ग्राउंड अप बनाता हूँ, तो होगा क्या कि मैं सब टीचर से ग्राउंड अप लूँगा कि आपको क्या ओपिनियन है एज ए टीचर, आप समझते हैं कि आपने कैसे हेल्प किया, वो मैंने बना लिया, सबका राउंड अप ले लिया, सबका एक्सपीरियंस शेयर कर दी।
हाँ। हम्म। हम्म।
अब विजिटर्स आएंगे, एक उनको सॉलिड इन्फॉर्मेशन भी मिलेगी, और जब इतने ज़्यादा लोग देखते हैं ना, इतने अथॉरिटिव लोग जब आके वो पोस्ट पे रहते हैं, तो वो खुद भी इंकरेज होते हैं कि हम इसको शेयर करें ताकि हम बाकी लोगों की हेल्प कर सकें।
हम्म। हम्म।
ऐसे मेरा आर्टिकल पढ़ा ना, तो शायद किसी को शेयर ना करता, मगर अगर पाँच छः और अच्छे अथॉरिटी वाले लोग आ गए ना, तो वो फिर लोग उसको रिगार्ड करते हैं, फिर उसको भी शेयर करते हैं।
हम्म। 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 उसमें आप कोई टॉपिक देखते हैं या कोई वर्ड्स देखते हैं, फ्रेजेस देखते हैं, वो क्या चीज़ होती है?
अच्छा, ये ये प्रोसीजर ये प्रोसीजर मैं नहीं रिकमेंड करता। नेचुरली आर्टिकल लिखें, आपको पता है मेरा टॉप, मेरा आर्टिकल का वर्ड है how to build a personal brand.
ठीक है।
पहले ज़माने में ऐसा होता था कि हम इसी वर्ड को ना आर्टिकल में दस दफ़ा लिख देते थे, तो क्या होता था गूगल को समझ आ जाती थी कि ये इस बंदे इस कीवर्ड पर रैंक करना चाहता है, मगर अब गूगल इसको पॉजिटिवली नहीं लेता।
हम्म। ठीक है।
तो गूगल के पास क्योंकि अब गूगल भी मशीन लर्निंग है, वो भी इंप्रूव हो गई है with the passage of time, वो कहता है आपका आर्टिकल नेचुरल होना चाहिए, कॉन्सेप्चुअल होना चाहिए।
हम्म।
फिर वो भी ये भी देखता है कि आपका विजिटर जो आपकी वेबसाइट पर है कितनी देर उसने टाइम स्पेंड किया।
हम्म। हम्म।
अगर लेट से विजिटर आता है और थर्टी सेकंड बाद कहते हैं ये साइट अच्छी नहीं, बंद कर देता है, गूगल को क्या समझ आती है सिग्नल कि ये वेबसाइट इन्फॉर्मेशन नहीं प्रोवाइड कर रही, ये वेबसाइट अच्छी नहीं है।
हम्म। हम्म।
अगर वो आपकी वेबसाइट पे आता है, एक आर्टिकल पढ़ता है और एक के बाद दूसरा पढ़ता है, तीसरा पढ़ता है, तो उससे क्या होता है, वो यूज़र कहते हैं, वो गूगल समझता है कि ये यूज़र का इंटरेस्ट इसने ग्रैब किया है, ये वो चीज़ थी जिसके लिए यूज़र आया था इस वेबसाइट पर, वो उसको मिली है।
हम्म। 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 हम्म।
तो हम ये चीज़ें फिल करें, बजाय मैं आपको ऐसी को कहूँ कि आप बैकलिंक्स बनाएं, अपने आप को प्रमोट करें, अपने जो चीज़ें करें, उस अगर आपके पास कंटेंट ही अच्छा नहीं है तो आप क्या देंगे आप यूज़र।
हाँ। You don't. अच्छा।
देखिए यूज़र की अगर मैं सेटिस्फाई नहीं किया तो गूगल भी आपको कभी रैंक नहीं करेगा। क्यों?
हम्म।
क्योंकि देखें साइकी बड़ी सिंपल है, मैं गूगल पे गया अपनी इन्फॉर्मेशन ढूंढने के लिए, क्यों? क्योंकि मुझे पता है मेरी इन्फॉर्मेशन मुझे गूगल से मिल जाएगी, और अगर वो आपकी वेबसाइट नहीं दे रही तो गूगल आपकी वेबसाइट को रैंक नहीं करेगा, चाहे आप जितने मर्जी बैकलिंक्स बना लें, चाहे आप जितने मर्जी आर्टिकल में उन कीवर्ड कीवर्ड स्टफिंग कर लें, चाहे आप जितनी मर्जी जो मर्जी आप ब्लैक हैट टेक्निक्स यूज़ कर लें, ग्रे हैट कर लें, वाइट हैट कर लें, जब तक आप इन्फॉर्मेशन नहीं देंगे ना, सेटिस्फाई नहीं करेंगे, आप नहीं रैंक होने वाले।
हाँ। ठीक है। हम्म। अच्छा Ali, this is all very useful information. ये मुझे लग रहा था ये सब ज़रूरी होता है बैकलिंक्स और ये, बट you are saying कि नहीं कंटेंट अच्छा हो तो वो उसको कैरी कर लेगा।
हम्म। हाँ जी।
गुड टू नो। अच्छा, आपने शुरू में बात की कि आपकी फील्ड कुछ और थी, आप जाते थे कॉलेजेस में, फिर आपको लगा कि इनसे मैं कनेक्ट करूं तो इसलिए ब्लॉग स्टार्ट किया।
हम्म हम्म
अब जब आप blogging कर रहे हैं इतने सालों से, तो उसमें ये बताएं कि आपका सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन उसमें क्या है और क्यों है?
हम्म।
मतलब उसमें से क्या आपको एक पर्सनल सेटिस्फैक्शन कोई मिलती है तो वो what does that feel like and what is it?
अच्छा, मैं आपको बताऊं, मैं आपको बताऊं, blogging is eventually वो मेरे लिए पैशन बन गया। और पैशन एक ऐसी चीज़, क्योंकि ना मुझे मज़ा आता है इंटरेक्ट करके ऑडियंस के साथ, एंगेज रह के, और as a business it's also very good.
क्या मज़ा है उसका, क्यों? हाँ हाँ।
होता क्या है कि मैं जब रात में दो बजे भी सो भी रहा हूँ ना, मेरी वेबसाइट पे विजिटर्स आ रहे हैं, मेरी ट्रैफिक हो रही है, मेरी earning हो रहा है, मेरा बिजनेस हो रहा है, तो ये बिल्कुल एक अच्छा बिजनेस मॉडल बन गया है।
हम्म। हम्म।
जैसे मेरे डिफरेंट बिजनेसेस हैं कि मैं सो भी रहा हूँ, मैं यहाँ पे प्रेजेंट हूँ या नहीं हूँ, तभी मुझे ये अर्न कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जब ये मेरा पैशन बन गया तो इसका मतलब क्या है कि मैं इसको करके थकता नहीं हूँ।
ज़बरदस्त।
जो पैशन वो होता है जब आप रात को दो बजे भी अगर आप में जान नहीं है ना, और आपको फिर भी करके काम मज़ा है ना, वो होता है passion।
So that's great for the viewers. So this is about blogging और अली रज़ा ने आपको बहुत सारी टिप्स दी। We hope you can use these and we hope you can become a blogger, successful blogger. आपको भी इतना मज़ा आए करने में और आप भी अच्छी क्वालिटी के साथ काम कर सकें।